केतकी अभी जिस बक्त से गुजर रही है, अगर उस बक्त से कोई और रहता तो पहले ही तिवारी परिवार से भाग गया होता। कि आज जैसे ही केत्की अपने भावी के पास आए हुए ओर्डर को केक बनाने के लिए वो अपने घर से बाहर निकल ही तब ही साधना ने एक बहुत बढ़ी चाल चली थी केत्की के हाथों में 30 व्रत को लेकर उसके हाथ में अब महंदी लगवा चुकी है हालां कि वही लगे हुए हाथों के महंदी को लेकर जब केत्की उस जगह पहुँच गई थी तब ही केत्की के भावी कहने लगी थी कि अब इन लगे हुए महंदी के हाथ से ये केक तो बन ही नहीं रहा अब हम इन ओर्डरों को क्या करे हालांकि केतकी ने वहाँ पर उन्हें कहीं थी की भावी हम यहीं खड़ी होकर हम आपको सारी विधी बता देते हैं लेकिन केतकी की भावी ने यहाँ पर उसका साथ नहीं दे पाई है और केतकी को आज साफ साफ कह दी है कि अब तुम्हारे भ वर्दान अपने ओफिस से बैठ कर अब केतकी के पास केक बनाने के लिए मैसेज करेंगे तो केतकी उसी के जरिये वो अपना पुरा ओर्डर को संभाल लेगी लेकिन वही दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है कि अब केतकी के वर्दान के रास्ते से हटाने के लिए साधना और कालिंदी मिलकर एक बहुत बड़ा साजिश रचेंगे मगर इस साजिश के जाल में हो सकता है कहीं साधना खुद न फस जाए केतकी के नजर में और जल्द ही आएगा वर्दान के पापा का सच्चाई लेकिन ये आगे आने वाला वक्त बता पाएगा लेकिन आगे के अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए